नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको ऐसी जानकारी, ऐसा जुगाड़ बताएंगे जिससे आपकी छत का टपकना दूर हो जाएगा। एक ऐसा परमानेंट सॉल्यूशन लाइव दिखाएंगे जिससे आप अप्लाई करके, यूज करके अपनी छत का टपकना या गलना परमानेंट दूर कर सकते हैं। दोस्तों ये तरीका ज़्यादा महंगा भी नहीं है और ना ही ज़्यादा इम्पॉसिबल है। जी हाँ दोस्तों, सिर्फ petrol और थर्माकोल से ये दो चीज़ें आपकी छत की दरारों को भर के छत को टपकने और गलने से रोक सकती है। दोस्तों बारिश के समय में ये समस्या लगभग सभी घरों में मिल जाती है, सभी लगभग सभी लोग इससे परेशान हैं। दोस्तों छत के टपकने से नीचे पानी रिसने लगता है और दीवारें भी ख़राब होने लगती है, दीवारों में काई जम जाती है। तो दोस्तों सिर्फ इस petrol से आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों petrol आजकल हर घर में मिल जाता है। दूसरी चीज़ है थर्माकोल, जो घर में पुराना पड़ा रहता है या किसी पैकिंग का आया हुआ रहता है। दोस्तों एक डिब्बे में थोड़ा सा petrol लेंगे। दोस्तों यही petrol है जो आपकी छत को टपकने से रोक सकता है। इसमें कुछ थर्माकोल के टुकड़े एक एक करके डालेंगे। ये देखिए दोस्तों, petrol में थर्माकोल डालते ही इसका रिएक्शन देखने को मिल रहा है। petrol थर्माकोल को गला देता है, इसको ऑब्जर्व कर लेता है। इसी से एक ऐसा पेस्ट तैयार होगा दोस्तों। ये देखने में फेविकोल और एरल्डाइट के जैसा होगा, लेकिन दोस्तों ये बहुत ही मजबूत और दरारों के अंदर तक जाता है। दोस्तों ये जो आप दरारें देख रहे हैं, इनको पहले भी सीमेंट और कई तरह के बाज़ार में जो केमिकल वगैरह मिलते हैं, जैसे क्रैक्सिल, वाटरप्रूफ, जॉइंट फिलर, लगभग सभी से ये दरारें भरी हुई हैं। फिर भी इनका परमानेंट सॉल्यूशन नहीं हुआ है, क्योंकि जो केमिकल सीमेंट होता है कुछ टाइम बाद पपड़ी बन के निकल जाता है। ये देखिए दोस्तों, petrol से एक ऐसा गाढ़ा पेस्ट तैयार हो रहा है। दोस्तों इसमें थर्माकोल डालते ही इसमें जो नीचे इसको ये लाने से एकदम गाढ़ा पेस्ट तैयार हो रहा है। इसको अब हम दरारों में डालेंगे। दोस्तों ये डामर के जैसा मजबूत पेस्ट है। इसको दरारों में भर दें, इसको दरारों के अंदर तक जाने दें और इसको पूरा अच्छे से बनने के बाद सूखने के लिए छोड़ दें। दोस्तों ये दो तीन घंटों में सूख जाता है और बहुत ही मजबूत हो जाता है। दोस्तों इसको अप्लाई करने के बाद इस समस्या का परमानेंट सॉल्यूशन होगा, क्योंकि दोस्तों बाज़ार में बहुत से महंगे केमिकल प्रोडक्ट्स आते हैं, लेकिन इस जुगाड़ के आगे सब फेल हैं। दोस्तों दोस्तों ये ट्रिक की यूज करने के बाद आपकी छत का गलना, टपकना, सीलन ये परमानेंट दूर हो जाएगा। दोस्तों दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे हम ऐसी जानकारी डालें तो आप तक पहुंच सके। दोस्तों नमस्कार दोस्तों।